जो कुछ भी मैं करती हूँ वही सब आपके साथ शेयर करती हूँ। आजकल मैं एक बुक पढ़ रही हूँ, एटॉमिक हैबिट। बहुत ही खूबसूरत बुक है और उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि कैसे छोटे-छोटे चेंजेस लाके हम अपनी लाइफ में एक बड़ा चेंज ला सकते हैं। तो हम जो होम मेकर हैं, हमारा जो ज़्यादातर टाइम है वो बीतता है kitchen में, लेकिन अगर kitchen में हम कुछ smart tips को फॉलो करें तो उससे हमारे बहुत सारे एफर्ट्स भी बचेंगे और बहुत सारा टाइम भी बचेगा। इस टाइम और इस एफर्ट्स को हम अपने किसी दूसरे काम में यूज़ कर सकते हैं, किसी दूसरी जगह लगा सकते हैं और अपने दिन को, अपने वीक को, अपने मंथ को बहुत अच्छे से प्रोडक्टिव बना सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही कुछ छोटी-छोटी smart HABITS आपके साथ आज शेयर करूंगी। I am sure आपको ये पसंद आएंगी और अगर कोई भी आपके साथ नई टिप हो तो उसे आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई और कौन सी टिप आपके लिए एकदम नई थी। सबसे पहली टिप तो यही है कि अपने kitchen काउंटर टॉप को आप एकदम मिनिमल और फंक्शनल रखिए, क्योंकि जितना कम सामान हमारे काउंटर टॉप के ऊपर होगा उतने ही कम एफर्ट्स हमें लगाने पड़ेंगे और हमारा टाइम भी सेव होगा। तो कम से कम सामान रखिए, वो सामान रखिए जिसकी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं kitchen में जो देखने में बिल्कुल एक जैसी लगती हैं, जैसे शिकाकाई पाउडर, आंवला पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, आपका ज़ीरा पाउडर। ये बिल्कुल ऐसी चीज़ें हैं, अगर आप नॉर्मली कंटेनर से इन्हें चेक करेंगे तो शायद आप इनको पहचान नहीं पाएंगे। इसका सबसे बढ़िया तरीका ये है कि आपको ढूंढने में बिल्कुल भी टाइम ना लगाना पड़े, तो आप इन्हें हमेशा लेबल करके रखिएगा। मैं भी इस तरह से लेबल करके रखती हूँ और कभी भी मुझे इन्हें ढूंढने के लिए अपने एफर्ट्स को बेकार नहीं करना पड़ता। थर्ड टिप ये है कि हमेशा आप वीकली प्लानर ज़रूर बना के चलिए। पहले मैं नहीं बनाती थी तो उसका नतीजा ये था, कम से कम 10 मिनट मुझे ये सोचने में लगते थे सुबह उठते ही कि मैं आज क्या बनाऊंगी, और एक टाइम बनाने के बाद मुझे दूसरे टाइम की चिंता होने लगती थी, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम जो वुमेंस हैं उनकी लाइफ में यही होती है कि आज हम क्या बनाएंगे। लेकिन अगर हम वीकली प्लानर बना के चलते हैं तो उसका बहुत फ़ायदा होता है। हमें पहले दिन से ही पता होता है कि नेक्स्ट डे हमारी, अ, जो kitchen है उसमें क्या बनने वाला है। तो मैं हमेशा इस तरह से चेक कर लेती हूँ, मेरे पास जो भी वेजिटेबल्स बची होती हैं या फिर जो भी ग्रोसरी बची होती है उसके अकॉर्डिंग मैं अपने जो प्लानर है उसे थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रखती हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे एट ए टाइम कुछ और भी डिमांड कर देते हैं। तो अपना प्लानर ज़रूर बनाइए, लेकिन उसे थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रखिए ताकि आप उसमें थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट कर सकें। आप जब प्लानर बनाएंगे आपको तब पता चलेगा कि इसका कितना बड़ा फ़ायदा है। शुरू शुरू में ये थोड़ा सा हार्ड लगता है, लेकिन धीरे धीरे जब हम इसे इम्प्लीमेंट करते हैं तो ये हमारी लाइफ का एक हिस्सा बन जाता है। तो इस तरह से मैं अपने प्लानर को पहले से रेडी रखती हूँ और कभी भी सुबह सुबह में मुझे सोचना नहीं पड़ता कि मुझे आज क्या बनाना है।
पहले रोटी रखने के लिए मैं कुछ नैपकिन पेपर या सिल्वर फॉइल का यूज़ करती थी, लेकिन अब काफ़ी टाइम से मैं उसका यूज़ नहीं करती हूँ। मैं इस तरह के हैंकीज़ और जो भी मेरे पास एक्स्ट्रा जो फैब्रिक होता है उनसे मैं इस तरह के रुमाल बना लेती हूँ। उसी से ही देखिए मैं अपनी जो रोटी है उन्हें रैप करती हूँ और ये रखती हूँ मैं इस तरह से एक छोटी सी बास्केट में। ये मेरे लिए काफ़ी हैंडी रहता है और इस तरह से मेरे बहुत सारे पैसे भी बच जाते हैं। मेरे अंदर की आदत थी कि मैं पहले जब खाना बना लेती थी उसके बाद ही सारे बर्तन को धुलती थी, लेकिन पिछले कई महीनों से मैंने अपनी इस हैबिट को चेंज करा है और जितने थोड़े-थोड़े से बर्तन होते हैं, जैसे ही मुझे टाइम मिलता रहता है बीच-बीच में मैं उसे क्लीन करती रहती हूँ। और आप इस हैबिट को अपना के देखिएगा, क्योंकि जब बहुत सारे बर्तन से हम सिंक को भरा हुआ देखते हैं तो हमारा जो सर है वो दर्द करने लगता है। और अगर आप देखेंगे कि हमारे सिंक में तो बर्तन ही नहीं है, सिर्फ दो तीन बर्तन हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका मन करता है कि चलो उसे जल्दी जल्दी क्लीन कर देते हैं। तो इस तरह से मैं अपने kitchen को कभी भी, जो मेरी सिंक है kitchen की सॉरी, उसको कभी भी मैं भर के नहीं छोड़ती, हमेशा उसे क्लीन करके छोड़ देती हूँ ताकि मुझे बर्तन देखने के बाद कोई भी हैक्टिक ना हो। एक नई हैबिट जो मैंने पहले अपनाई थी और इसने मुझे बहुत फ़ायदा दिया, वो ये है कि मैं पहले सारे बर्तन को एक जगह ही रख देती थी एक टोकरे में। उससे मुझे जब सुबह के टाइम बच्चों के टिफ़िन बनाने होते थे तो मुझे बहुत दिक्कत होती थी, लेकिन अब मैं इस तरह से दो जो बास्केट हैं उनका यूज़ करती हूँ, इससे मुझे वो आराम से मिल जाते हैं। नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी हम kitchen में काम करते हैं तो हमारे पास एक ही स्विच बोर्ड होता है जिसमें हम बिल्कुल अच्छे से काम नहीं कर पाते। अगर एक काम कर रहे हैं तो दूसरा हमें रोकना ही पड़ेगा। उसकी जगह पर आप इस तरह का जो मल्टीपल स्विच है इसका यूज़ कर सकते हैं। ये आपके एक एक ही टाइम में बहुत सारे काम कर देता है। ग्रोसरी प्लानिंग सुनने में जितना छोटा सा शब्द है लेकिन अपने आप में ये बहुत बड़ा वर्ड है। उसका रीज़न ये है कि जब भी हम मार्केट जाते हैं तो अगर हमने ग्रोसरी प्लानिंग नहीं करी है, नहीं लिखा है कि हमें क्या-क्या सामान चाहिए, तो हम अक्सर वो सामान उठा के ले आएंगे या तो जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि एक्चुअल में जो सामान ख़त्म हो गया है उसको हम लेकर ही नहीं आते। तो हमेशा ग्रोसरी प्लानिंग ज़रूर करके रखिए, इससे आपको पता रहेगा कि आपकी kitchen में क्या-क्या सामान अवेलेबल है और उससे हमें ये भी पता रहता है कि क्या सामान हमको लेकर आना है। तो इस तरह से मैं अपनी ग्रोसरी प्लानिंग को हमेशा प्लान करके चलती हूँ। अगर कुछ चीज़ों को हम फ्रिज में स्टोर करके रख लें तो वो हमारे कुकिंग के टाइम पर बहुत सारे एफर्ट्स और टाइम दोनों को सेव करती है। जैसे टमाटर प्यूरी हुई या फिर प्याज की प्यूरी हुई या फिर लहसुन अदरक का पेस्ट हुआ, इसे हम पहले से बना के स्टोर कर सकते हैं। और मैंने आपके साथ शेयर भी कर रखा है, उन सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। लेकिन आज मैं क्या कर रही हूँ कि मैं लहसुन का पेस्ट बना के नहीं रखूँगी, बल्कि इनका मैं रख रही हूँ ऐसे ही छील के। उसका रीज़न ये है कि क्योंकि अब शनिवार और मंगलवार को हम लोग प्याज नहीं खाते हैं, लहसुन नहीं खाते हैं, तो मैं अब प्यूरी बना के नहीं रखती हूँ। मैं क्या करती हूँ कि इन्हें ऐसे ही छील करके रख लेती हूँ। और जो लहसुन है इसे छीलने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप इसको थोड़ी देर इस तरह से गर्म पानी में डाल करके छोड़ दीजिए और हार्डली आपको पाँच ही मिनट लगती हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगेंगी। और इनकी जो टिप है ये बहुत अच्छे से एकदम से नरम हो जाती है और ईज़िली छिल भी जाती है। इस तरह से बहुत सारे लहसुन को मैं छील करके रख लेती हूँ और उसके बाद धोने के बाद इन्हें साफ़ टॉवल से बिल्कुल भी साफ़ करना ना भूलें, इनका पानी सुखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नहीं तो क्या होगा कि अगर आप इन्हें ऐसे ही स्टोर करेंगे तो इनमें फंगस लग जाएगा। इस तरह के एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर, जार के अंदर हम इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। आराम से पंद्रह से बीस दिन ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। मैं हमेशा पहले दिन की जो वेजीज़ होती हैं उन्हें कट करके रख लेती हूँ शाम के टाइम ही। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि शाम के टाइम ही काटूंगी, जब भी दिन में मुझे टाइम लगता है नेक्स्ट डे की वेजीज़ को मैं कट कर लेती हूँ। इससे ये फ़ायदा होता है क्योंकि सब चीज़ें पहले से ही कटिंग में हमें मिलती हैं तो हमारे जो एफ़र्ट्स हैं वो कम हो जाते हैं, हमारा कम टाइम लगता है कुकिंग के लिए। देखिए जैसे कल दोपहर को मुझे लौकी बनानी है तो मैंने लौकी को कट करके रख लिया है और थोड़े से प्याज को भी मैं छील करके रख लूँगी। और अगर इस तरह से प्याज को धो के और सुखा के आप किसी एयर टाइट कंटेनर के अंदर रखते हैं, बिना प्यूरी के भी, बिना प्रिजर्वेटिव सॉरी बिना प्रिजर्वेटिव के भी, तो आप देखेंगे कि ये बिल्कुल आराम से चल जाते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और इन्हें आप कम से कम पंद्रह दिन तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इस तरह से बार-बार आपके हाथों में इनकी गंदी स्मेल नहीं होगी और आप इन्हें जब चाहें, जिस सब्जी में चाहें आराम से यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से देखिए नेक्स्ट डे क्योंकि मुझे सुबह में बनाने हैं आलू के पराठे, तो मैंने इसको रात में ही उबाल करके छील करके छोड़ दिया है क्योंकि मेरे हस्बैंड अर्ली मॉर्निंग जाते हैं और इतनी जल्दी पूरी सब्जी को काट करके बनाना पॉसिबल नहीं होता, तो ये सारी तैयारी मैं हमेशा शाम को ही कर लेती हूँ। इससे मेरा सुबह को बहुत सारा टाइम बच जाता है और बहुत सारे एफर्ट्स भी। kitchen एक ऐसी जगह है जहाँ पे हमें मल्टीटास्किंग होना ही पड़ता है। जैसे कि जब मैं चाय बनाती हूँ तो उस टाइम पे मैं कुछ कंटेनर्स को क्लीन कर लेती हूँ और मैं अब जैसे रोटी बना रही हूँ तो साइड में मैंने दूध चढ़ा लिया है। इस तरह से दूध और रोटी मेरी दोनों एक साथ तैयार हो जाएंगी और इसी तरह से पैरेलल वर्क को करके मैं अपना बहुत सारा टाइम और एफर्ट्स बचा लेती हूँ। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, कुछ ऐसे smart tips जो आपको ज़रूर से पसंद आई होंगी। कैसे लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जो दोस्त चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.